गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? मैं के एस मिश्रा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये current affairs का जो सत्र है ये एक्चुअल में आपकी यूपीपीसीएस और RO ARO exam को ध्यान में रखते हुए लाया गया है। इसमें एमसीक्यू के माध्यम से आपका डिटेल्ड जो है एनालिसिस किया जाता है, बहुत अच्छे से आपका रिवीजन कराया जा रहा है और एक साल के पूरे current affairs का आपका रिवीजन कराया जाएगा। इसके बाद एग्जाम के चार पाँच दिन पहले पूरी क्वेश्चन एक साल की पीडीएफ आपको दे दी जाएगी जो पूरा एनालिसिस के साथ होगी, और आप बढ़िया से पढ़िए और तैयारी करिए और जाके जो है झमाझम current affairs के क्वेश्चन सही करके आइए। तो सभी लोग क्लास को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना मत भूलें। UPSC के लिए भी इंपॉर्टेंट है, बाकी जो यूपीपीसीएस और RO ARO के लिए दे रहे हैं क्योंकि आगे सामने एग्जाम है उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला ये क्वेश्चन कल लास्ट क्वेश्चन था जो हमने मैं आपको देके गया था। मैंने कहा था कि भाई आप लोग बताइए, आप लोगों में से किसी ने कोई खास इस पे जवाब दिया नहीं है, बट हाँ देखिए एक बार कि जवाब दे पाते हैं आपकी नहीं। देखिए एक Indo Pacific economic framework for prosperity है और इसके तहत एक्चुअल में तीन बॉडी आती है। एक आती है सप्लाई चेन काउंसिल और बाकी अभी तीनों का मैं जिक्र आपके सामने करूंगा। तो इसके अध्यक्ष का चयन किया गया है, चुनाव किया गया है। तो इसके बारे में कौन सा कथन सत्य है? इसका अध्यक्ष क्या किया गया है? ऑस्ट्रेलिया को चुना गया है। आपको बताना है सत्य कथन। भारत को इसका उपाध्यक्ष बनाया गया है और उपाध्यक्ष और अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। यहाँ पर यह सवाल है और आपको बताना है कि इसका चुनाव सितंबर 2024 में हुआ था। तो आप फटाफट इसका जवाब दीजिए, देखते हैं कौन सही जवाब दे पाता है। बताइए फटाफट। <clears throat> तो अभी मेरा मन कर रहा है मैं गायब हो जाऊं, नहीं तो लिखूंगा कहाँ, और आप लोग सिर्फ पढ़ने पर फोकस करिए। आइए अब फटाफट इसका जवाब दीजिए, देखते हैं कौन इसका सही जवाब देता है। आइए बात करते हैं इसमें। देखिए सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूंगा इसके बारे में, क्वेश्चन के बारे में। फिलहाल के लिए आपको पहले इसका जवाब बता देता हूं। देखिए इसका अध्यक्ष ऑस्ट्रेलिया को नहीं चुना गया है, इसका अध्यक्ष चुना गया है यूएसए को, संयुक्त राज्य अमेरिका को। भारत को इसका उपाध्यक्ष चुना गया है, ये बात सही बात है। उपाध्यक्ष और अध्यक्ष का जो कार्यकाल है वो क्या होता है, इसमें दो वर्ष का होता है, दो साल का होता है, ठीक है। और इसका सितंबर 2024 में चुनाव नहीं हुआ है, इसका चुनाव हुआ है जुलाई 2024 में, ठीक है। इसका चुनाव हुआ है जुलाई 2024 में। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि इसका सही जवाब क्या है, बी, क्योंकि इसमें सत्य कथन पूछा गया था। अब देखिए अगर हम आपके सामने बात करते हैं कि इकोनॉमिक फ्रेमवर्क, ठीक है, एक इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क की मैं बात करता हूं, जिसको हम शॉर्ट में लिख सकते हैं इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क। तो आईपीईएफ, इसके तहत एक्चुअल में तीन बॉडी आती हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा। पहली आती है supply chain council, supply chain council, और दूसरी इसके तहत जो बॉडी आती है, ठीक है, वो आपकी कौन सी आती है एक्चुअल में इमरजेंसी रिस्पॉन्स नेटवर्क।
इमरजेंसी रिस्पॉन्स नेटवर्क, एक ये बॉडी आती है। और जो तीसरी बॉडी इसके अंतर्गत आती है वो आपकी थोड़ी इंपॉर्टेंट है, उससे संबंधित भी सवाल आपका पूछा जा सकता है, इसलिए आप ध्यान रखिएगा। Labour rights advisory board, labour rights advisory board. अब देखिए इसमें जो चुनाव कराया गया है वो सप्लाई चेन काउंसिल का कराया गया है। सप्लाई चेन काउंसिल के चुनाव में अगर मैं बात करता हूं, इसका जो अध्यक्ष है, अध्यक्ष इसका बनाया गया है यूएसए को, ठीक है। और जो उपाध्यक्ष है, उपाध्यक्ष बना है भारत, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। <clears throat> उपाध्यक्ष भारत को बनाया गया है। और इनका जो टर्म होगा, इसका कार्यकाल, वो आपका दो वर्ष होगा, ना कि तीन वर्ष, ठीक, इतना समझ गए। तो जो आईपीईएफ है, आईपीईएफ के जो अन्य दो निकाय हैं उनमें अगर बात करते हैं कि <clears throat> जो संकट, ये इमरजेंसी रिस्पांस फोर्स है जिसको हम संकट प्रतिक्रिया नेटवर्क कह सकते हैं, इसके जो अध्यक्ष है वो कोरिया को बनाया गया है। तीनों को बता दे रहा हूं जिससे आप ध्यान रखिएगा। अध्यक्ष कौन है? कोरिया, कोरिया गणराज्य, ये रिपब्लिक ऑफ कोरिया ऐसे लिख सकते हैं। और दूसरा जो इसका उपाध्यक्ष है वो जापान है। उसी तरह से जब हम ये लेबर राइट्स की बात करते हैं तो लेबर राइट्स में इसका अध्यक्ष फिर से यूएसए है और इसका जो उपाध्यक्ष है वो फिजी है, ठीक है। अब देखिए इसमें जो आईपीईएफ के अंतर्गत इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के अंतर्गत जो आपकी तीन बॉडी आती हैं, एक सप्लाई चेन काउंसिल, दूसरा इमरजेंसी रिस्पांस फोर्स या रिस्पांस नेटवर्क या संकट प्रतिक्रिया नेटवर्क कह सकते हैं हम, और लेबर राइट्स एडवाइजरी बोर्ड मतलब जो श्रम, श्रम अधिकार सलाहकार बोर्ड है उसके बारे में। तो इन तीनों के बारे में मैंने बता दिया। जो आपका सवाल है वो इससे संबंधित था कि इसका अध्यक्ष और उपाध्यक्ष किसको बनाया गया है। अब देखिए इसका अध्यक्ष ऑस्ट्रेलिया को नहीं बनाया गया, भारत को उपाध्यक्ष बनाया गया है, टर्म टू वर्ष ईयर्स का है, और बाकी जो है आपका इसका चुनाव जुलाई में। अब इस तरह से आप देख लीजिए, आपको उम्मीद है कि पसंद आया होगा सवाल, कि इस तरह के सवाल आपसे आयोग जब पूछ लेता है आप जवाब नहीं दे पाते हैं तो इसीलिए जरूरी। देखिए ये एक सवाल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि अगर आपको याद होगा तो इस पर मैंने पूरी क्लास ली है और एसडीजी इंडिया इंडेक्स लगभग 45 टू 50 मिनट तक मैंने आपको पढ़ाया है। हर एक स्टेट के बारे में पढ़ाया है, हर एक इंडेक्स के बारे में पढ़ाया है, हर एक गोल के बारे में पढ़ाया है।
इस पे क्लास इसी चैनल पे पड़ी हुई है, अभी मैं बता दूंगा, आप देख लीजिएगा। अब इसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा कथन असत्य है। ध्यान दीजिएगा, रॉन्ग सेंटेंस आपको बताना है। भारत के लिए समग्र स्कोर 66 से बढ़कर 71 हो गया है। मतलब 2018 में इसको शुरू किया गया था, तब 2018 में इसका स्कोर 66 था जो बढ़ के अब 71 हो गया, ये कह रहा है। ओवरऑल स्कोर की अगर मैं बात करता हूं तो इंडिया का स्कोर 66 से 71, मतलब भारत की बात की जा रही है। और 2020-21 से लगातार स्कोर में सुधार हुआ है, मतलब उतार चढ़ाव नहीं हुआ, लगातार सुधार हुआ है। सबसे तेजी से बढ़ने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, लेकिन इसको समझिएगा, इसमें यह नहीं कह रहा है कि इस बार उत्तर प्रदेश ने टॉप किया है। सबसे तेजी से बढ़ने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। उत्तराखंड एवं केरल को संयुक्त रूप से 79 स्कोर स्कोर प्राप्त हुआ है और ई दिया हुआ है नन ऑफ these. अब आपको इसमें जवाब देना है कि आखिरकार कौन सा कथन असत्य है। और इस तरह के सवाल आयोग बहुत पूछता है, इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें इतना डेटा मैंने आपको पढ़ाया है जो केवल एसडीजी इंडिया इंडेक्स से नहीं बल्कि और भी चीजों से, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से संबंधित जितनी चीजें हैं, जितने गोल हैं आपका 16, पूरे का डेटा मैंने आपको पढ़ा दिया उसमें। तो इसको ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छे से समझिएगा। देखिए, इसको अगर मैं जारी करने की बात करता हूं तो ये जारी किया गया है 12 जुलाई को। किसने जारी किया आप सभी जानते हैं, नीति आयोग ने। ये एक रिपोर्ट होती है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं हमारे, उन पर किस किस राज्य में कौन कौन से गोल पर प्रगति हुई है और ओवरऑल भारत ने किन किन गोल पे ज्यादा प्रगति की है, ये इसके बारे में बात करता है नीति आयोग के द्वारा। सत जो हमारे जो है मतलब जो 17 लक्ष्य हैं, 17 में से 16 पे ये जारी करता है। इसको भी मैंने बताया कि किस पे नहीं जारी करता है, ठीक है, और लाइफ बिलो वाटर पे नहीं जारी करता है। और अगर मान लेते हैं, देखो इसमें क्या होता है, अगर इसमें 0 से लेके 100 तक स्कोर दिया जाता है। अब इस स्कोर में अगर किसी को 100 मिला है तो 100 स्कोर मतलब सबसे अच्छा। ये ध्यान रखिएगा कि इसका किस तरह से कॉन्सेप्ट बनाया जाता है। अब देखो 2018 में मैं एक चीज आपको बता रहा हूं, देखो ये क्लास मैंने आपकी ली है पहले, तो इस पे जाइए, इसी चैनल पे पड़ी हुई है एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2023 और 24, ये बाई नीति आयोग। इस पे मैंने बहुत डिटेल डिस्कशन इस बारे में किया है, इसको पूरा पढ़ लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें इतना जबरदस्त डेटा मैंने आपको दिया है कि आयोग कहीं से किसी भी एंगल से घुमा के सवाल पूछे आप बता देंगे। इसको सिर्फ एसडीजी इंडिया इंडेक्स के लिए मत पढ़िएगा, आप इतने एग्जाम के लिए पढ़िएगा, क्योंकि बहुत सारा डेटा इसमें आपको बताया गया, हर एक इंडेक्स, किस इंडेक्स ने कितनी प्रगति की है, किस इंडेक्स में ने कम प्रगति की है, उसमें कौन-कौन से सरकारी प्रयास रहे हैं, सरकार के कौन-कौन से प्रयास इसमें काम आए हैं, हर एक चीज पर आपसे डिस्कस किया गया है। तो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप जाके देख लीजिए, इसी चैनल पे वीडियो पड़ा हुआ है।
अब देखिए, देखिए 2018 में जो इसका स्कोर था भारत का वो सत्तावन था, 57। 2019-20 में 60 हुआ, 2020-21 में 66 हुआ, 2022-23 में रिपोर्ट जारी नहीं हुई है, और फिर 2023-24 के लिए जो 12 जुलाई 2024 को रिपोर्ट जारी हुई है उसमें 71 है। अब आप देखिए लगातार इसमें स्कोर बढ़ता रहा है, 57, 60, 66 और 71। तो उसमें जो एक स्टेटमेंट आपका दिया है कि लगातार स्कोर बढ़ता रहा है, तो दैट इज करेक्ट, समझ गए होंगे उम्मीद है आप। अब दूसरा देखो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सबसे टॉप की अगर बात करें तो संयुक्त रूप से उत्तराखंड और केरला को दिया गया, और यही मैंने उसमें स्टेटमेंट भी बनाया हुआ है। दोनों को 79 स्कोर है, मतलब सबसे टॉप इसने किया है। और अगर मैं बात करता हूं उत्तर प्रदेश की, चूंकि हम यूपी पीसीएस और RO ARO का एग्जाम आने वाला है इसलिए बता दे रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश का जो स्कोर है वो 67 है और इस बार प्लस सेवन की इसमें बढ़ोतरी हुई है। लेकिन अगर 2018 से बात करें तो 2018 से इसमें लगभग में प्लस 25 स्कोर बढ़ा है, मतलब सबसे ज्यादा प्रगति करने वाला अगर बात करें 2018 से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा प्रगति करने वाला, सबसे ज्यादा स्कोर में सुधार करने वाला जिला बन के आया है। और इस कभी-कभी मान लेते हैं सबसे लोवेस्ट पूछ लिया जाता है, तो यहाँ आप देख लीजिएगा लक्षद्वीप और लद्दाख, ठीक है, इन सब के बारे में भी एक बार आप देख लीजिएगा कि मतलब ये बेसिकली यूटी की बात की गई है यहाँ पर, यूटी के बारे में, ठीक है। और सबसे लोवेस्ट की बात करूं तो यहाँ पर बिहार है, बिहार के बारे में ध्यान रखिएगा, सबसे लोवेस्ट मतलब सबसे पुअर परफॉर्मर जो है बिहार आया सामने। अब इसके इसके साथ ही मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा। अब हम लोग आते हैं अपने सवाल पे। अब देखिए इस सवाल को, इस सवाल को इसमें दिया है कि भारत के लिए समग्र स्कोर छाछठ से बढ़ के 71 हो गया, तो पिछले रिपोर्ट में 66 था, इस रिपोर्ट में 71 हो गया, एकदम सही बात है। जबकि 2018 में तो 57 था, बट धीरे धीरे बढ़ता रहा 57, 60, 66, 71। तो पिछले रिपोर्ट में 66 था, इस बार बढ़ के 71 हो गया, करेक्ट है। दूसरा 2020-21 से लगातार स्कोर में सुधार देखा गया है, मैंने देखा 2018 से लगातार देखा गया है, तो एकदम सही बात है। सबसे तेजी से बढ़ने वाला उत्तर प्रदेश है, इसने लगभग प्लस 25 का सुधार किया है, कब से? 2018 से अब तक। ये भी अपने आप में सही सवाल है। उत्तराखंड और केरल को 79 स्कोर प्राप्त हुआ, ये भी सही बात है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ई, मतलब इसमें से कोई भी असत्य नहीं है, ठीक। इसको आप पढ़ लीजिएगा बहुत अच्छे से, और मैं फिर से बोल रहा हूं, इस क्लास को जाके ढूंढ के पढ़ लीजिए, आप पूरा देख लीजिए क्लास। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिम्स्टेक के विदेश मंत्रियों का दूसरा सम्मेलन 2024 में कहाँ आयोजित किया गया है? आपको बताना है। बैंकॉक में आयोजित हुआ है, कहाँ आयोजित हुआ है? आप फटाफट बताइए, देखते हैं, बताइए भाई।
देखिए बिम्स्टेक का फुल फॉर्म कौन बताएगा, सबसे पहले कमेंट में आप जवाब दीजिए। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म कभी-कभी पूछ लिया जाता है। अगर मैं आपसे बताना चाहूं तो बिम्स्टेक ऐसे समझ लीजिएगा कि बिम्स्टेक से है बे ऑफ बंगाल, बी से क्या है बे ऑफ बंगाल, आई से क्या है इनिशिएटिव, ठीक है। आप एक बार देख लीजिएगा और मैं ऐसे बता दे रहा हूं, Bay of Bengal initiative for multi, multi sectoral technology, multi sectoral technology and economic cooperation, economic cooperation, इस तरह से, ठीक है। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technology and economic cooperation, ये हुआ बिम्स्टेक। तो बिम्स्टेक की अगर मैं आपसे बात करता हूं, आप चाहें तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं जिससे कि आपको पता चल जाए, ठीक है। Bay of Bengal, Bay of Bengal initiative लिख लीजिए फॉर मल्टी सेक्टोरल, ठीक है, multi sectoral technical and technical and economic cooperation, ये इसका फुल फॉर्म है बिम्स्टेक का। तो कभी-कभी आपसे फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, तो इसलिए आप जो है इसको एक बार देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद में अगर मैं इसकी स्थापना की बात करता हूं, यही बता दे रहा हूं जिससे आपको समझ में आ जाए। इसकी स्थापना आपकी की गई थी 1997 में, जून 1997 में, 6 जून, ठीक है, इसकी स्थापना की गई। सचिवालय अगर इसकी बात करें, इसके सेक्रेटरिएट कहाँ है, तो इसका सचिवालय जो है बांग्लादेश में है, ढाका में, ढाका बांग्लादेश, ठीक है। इसमें कुल 7 सदस्य देश हैं बिम्स्टेक के। अगर मैं बिम्स्टेक के मेंबर की बात करूं तो मैं ऐड करना भूल गया हूं, रुकिए मैं एक पेज ऐड कर ले रहा हूं, आप एक मिनट लाइन पे रहिए, ठीक है, बस आप लाइन पे रहिएगा, मैं पेज ऐड कर लूं। हम्म, बस होल्ड रही, तुरंत आ रहे हैं वापस, बस हो गया।
हाँ, अगर मैं बिम्स्टेक की बात करता हूँ तो बिम्स्टेक के, बिम्स्टेक के कुछ मेंबर कंट्री हैं, उनके बारे में मैं आपको बता दे रहा हूँ। बिम्स्टेक इसके मेंबर कंट्री में अगर बात करूँ, अच्छा बताइए कमेंट में, भारत है कि नहीं है, कमेंट में बताइए। बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, भूटान, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड, ये इसके मेंबर कंट्री है। ठीक है, ये सदस्य देश हैं, टोटल सात सदस्य देश। तो मान लेते हैं आपके सामने कभी क्वेश्चन बना दिया जाए कि इनमें से कौन सा जो है सदस्य देश नहीं है, तो आप बिम्स्टेक की फुल फॉर्म देखोगे और फुल फॉर्म के बाद देखोगे इसमें एन तो आता नहीं तो नेपाल नहीं होगा। तो ऐसा नहीं, ऐसे मत समझना, ठीक है, क्योंकि बिम्स्टेक की फुल फॉर्म भी मैंने आपको बता दी है और मेंबर कंट्रीज भी आपको बता दिए हैं। ठीक है, अब इसकी अगर बात करें इस बार तो इसके विदेश मंत्रियों की जो बैठक हुई है वो ग्यारह से बारह जुलाई, देखिए हम लोगों ने सितंबर अगस्त सब करते हुए और हम लोग पहुंच गए हैं कहाँ पे, जुलाई पे। तो यही टारगेट हमें रहना है कि हमें जल्दी से जल्दी इसको खत्म करना है पूरा एक साल का। जुलाई दो हज़ार चौबीस को हुई है, कहाँ पे हुई है, नई दिल्ली में, ये भी ध्यान रखिएगा। इस बार की बैठक नई दिल्ली में हुई है। और इसमें मान लेते हैं पार्टिसिपेट करने की बात करें तो इसमें डॉक्टर एस जयशंकर ने पार्टिसिपेट किया, इन्होंने ही सबकी मेजबानी की, सबका वेलकम इन्होंने किया। ठीक है, क्योंकि विदेश मंत्रियों की बैठक थी ये, तो विदेश मंत्रियों का तो ऑब्वियस सी बात है हमारे विदेश मंत्री ही इसकी मेजबानी करेंगे। तो कहाँ पे हुई, नई दिल्ली में। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Saint Andrew the Apostle से सम्मानित किया गया। तो यह किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, आपको बताना है। The order of the of Saint Andrew of Apostle, ठीक है, आपको बताना है कि आखिरकार ये कहाँ का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, सबसे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर बताइए। ऑस्ट्रिया का, रूस का, ब्रिटेन का, कहाँ का है, जल्दी जल्दी बताइए, देखते हैं कौन बता पाता है भाई, फटाफट।
हम्म, कमेंट में जवाब दीजिए। देखो, आप सभी जानते हैं कि जुलाई की बात है, मैंने आपको पहले भी इसमें पढ़ाया है कि रूस की और ऑस्ट्रेलिया की यात्रा पर 8 से 10 जुलाई भारत के जो प्रधानमंत्री हैं, भारत के पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी, वो जाते हैं एक तो रूस और प्लस ऑस्ट्रिया की यात्रा पर। ऑस्ट्रिया में भी जबरदस्त स्वागत किया गया था और कल भी मैंने इससे संबंधित सवाल आपको पढ़ाया था। रूस की यात्रा के लिए जाते हैं 8 से 9 जुलाई। अगर मैं रूस की यात्रा की बात करता हूं तो रूस में ये रहते हैं 8 से 9 जुलाई और यहाँ पर इनका रेड कारपेट पे बढ़िया स्वागत भी किया जाता है। याद है, पुतिन, व्लादिमीर पुतिन अपना घर रेजिडेंस दिखाने भी ले जाते हैं, ठीक है। और भारत की कुछ न्यूक्लियर डील भी वहाँ साइन होती है, वहाँ से न्यूक्लियर जो मतलब सामान की होती है तो उसकी डील भी साइन होती है। और साथ में जो आ, मतलब एक मरीन न्यूक्लियर पनडुब्बी के बारे में भी वहाँ पे बात होती है, ठीक है। मतलब तैरता हुआ सोलर प्लांट, सॉरी तैरता हुआ न्यूक्लियर प्लांट की भी वहाँ पे बात होती है। आपको ये सब चीजें मैं पढ़ा चुका हूँ। तो वहां पर क्या हुआ, इनको भारत और रूस शिखर सम्मेलन होता है वहां पे, बाईसवां ट्वेंटी सेकेंड भारत रूस शिखर सम्मेलन इसी बीच होता है, उस वहां पे ये उपस्थित होते हैं और इनको क्या किया जाता है, यहाँ पर हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से सम्मानित किया, हाईएस्ट सिविलियन ऑनर, ठीक है, दिया जाता है। तो ये जो उसमें दिया हुआ है दिस सेंट एंड्रयू, वो कहाँ का है, रूस का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, इसको ध्यान दीजिएगा। Order of the Saint Andrew of the Apostle, ये रूस का है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ऑस्ट्रिया यात्रा के बारे में गलत कथन की आपको पहचान करनी है। देखो अभी उसी बीच में, क्योंकि 10 तारीख को, हाँ, तो यह यात्रा 9 से 10 जुलाई 2024 को हुई। इकतालीस वर्षों में किसी भारतीय कम, अरे यार कंपनी क्या होता है, प्रधानमंत्री, किसी भारतीय प्रधानमंत्री, टाइपिस्ट भी किसी दिन ले डूबेगी, की पहली यात्रा थी। This was the first visit of Indian prime minister in 41 years. इससे पहले अगर पूर्व की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 1955 में और इंदिरा गांधी ने 1983 में ऑस्ट्रेलिया की यात्रा की थी, ठीक। और भारत ऑस्ट्रेलिया के मध्य राजनयिक संबंध, देखो यहाँ पे भी राजनीतिक, मैं राजनयिक लिखता हूँ, बार बार राजनीतिक लिख देती है, आज बताता हूँ इसको। राजनयिक।
डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल नहीं, डिप्लोमेटिक, बहुत गलतियां हैं इसमें, सभी कर लीजिएगा। डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो है ऑस्ट्रेलिया के नाइन, ऑस्ट्रिया के साथ 1955 में एस्टेब्लिश हुए थे। अब आपको बताना है इसमें कौन सा कथन सही है, जल्दी जल्दी देखते हैं कौन बता पाता है, फटाफट बताइए। बिल्कुल सही बात है। पहली चीज 9 से 10 जुलाई के बीच में, जैसे 8 से 9 वहां रहते हैं रूस में, फिर 9 से 10 जुलाई को ये ऑस्ट्रिया की यात्रा पर जाते हैं। यहाँ बढ़िया भव्य स्वागत किया जाता है। ऑस्ट्रिया ने इतना भव्य स्वागत इसलिए किया क्योंकि ऐसा था कि सबसे पहले 1955 में जवाहरलाल नेहरू जी विजिट किए थे और फिर पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी 1983 में ऑस्ट्रेलिया में विजिट की। ये भी बात, बात सही है। तब से लेकर पिछले 41 वर्षों में कोई वहां पर यात्रा नहीं किया है भारत के प्रधानमंत्रियों में से। तो ये 41 वर्षों के बाद पहले प्रधानमंत्री थे भारत के जिन्होंने जो है ऑस्ट्रेलिया की, ऑस्ट्रिया की यात्रा की। बार बार सॉरी, बार बार ऑस्ट्रेलिया निकल रहा है, ऑस्ट्रिया, ठीक है, ऑस्ट्रिया की यात्रा की। भारत और ऑस्ट्रिया की अगर मैं राजनयिक संबंधों की बात करता हूं तो बहुत पहले स्टेब्लिश हो गए थे, आजादी के बाद 1949 में स्टेब्लिश हो गए थे। तो यही गलत है यहाँ पे, क्योंकि इसमें असत्य कथन पूछा था, तो डी इसका सही जवाब हुआ। तो अब देखिए यहाँ पर आपको रूस की यात्रा के बारे में, ऑस्ट्रिया की यात्रा के बारे में दोनों की बात हो गई है इसको इन क्वेश्चन के माध्यम से। और दोनों यात्राएं एक चीज ध्यान रखिएगा कि आसपास में हुई हैं, साथ में हुई हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। प्रधानमंत्री ने मुंबई में बोरीवली या बोरीवेली सुरंग परियोजना का शिलान्यास किया, ये सही है कि नहीं है भैया? ये क्या मुंबई में है? 13 जुलाई 2024 को सड़क, रेलवे, बंदरगाह से संबंधित 29,000 करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण किया। कहाँ किया? मुंबई में किया। मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना का भी शुभारंभ किया गया। अब आपको बताना है आखिरकार इसमें कौन सा कथन सत्य है, जल्दी बताइए। पहला दूसरा सही है, दूसरा तीसरा सही है, सभी सही है, या पहला और तीसरा सही है? इसका जवाब दीजिए फटाफट, देखते हैं कौन सही जवाब दे पाता है। आइए बात करते हैं। तो बात है तेरह जुलाई, तेरह जुलाई 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुंबई में कई परियोजनाओं का शुभारंभ किया। जो परियोजनाएं थीं इससे सड़क से संबंधित, बंदरगाह से संबंधित, रेलवे से संबंधित, इस तरह की परियोजनाएं, ठीक है, सड़क परियोजनाएं, बंदरगाह परियोजनाएं जो पोर्ट डेवलपमेंट है, बंदरगाह परियोजनाएं और रेलवे परियोजनाएं, इन सभी से संबंधित जो है परियोजनाओं का इन्होंने उद्घाटन किया, ठीक। और ये जो परियोजनाएं थी लगभग में मान के चलिए इनकी जो लागत थी, ठीक है, ये लागत इनकी कितनी, 29,000 करोड़ की परियोजनाएं थी।
ठीक है, उनतीस हजार करोड़ की परियोजनाएं थी जिनका इन्होंने शिलान्यास किया। यहीं पर कई परियोजनाओं की इन्होंने जो है नींव रखी, यहाँ पर और भी आधारशिला रखी। ठीक है, फाउंडेशन किसका किसका रखा, आधारशिला ध्यान रखिएगा, मैं नीचे बता रहा हूं आपको। पहला, ठाणे बोरीवली एक सुरंग परियोजना है जो ठाणे से लेके बोरीवली जाती है। ट्विन सुरंग बोलते हैं क्योंकि डबल सुरंग है, तो मान लेते हैं कहीं लिखा हो इसलिए लिख देना है ट्विन सुरंग परियोजना। एक तो इसी अवसर पर इन्होंने ये परियोजना शामिल थी इसमें, इसी उनतीस हजार करोड़ में। दूसरी परियोजना इन्होंने रखी है गोरेगांव और मुलुंड लिंक रोड परियोजना। गोरेगांव और मुलुंड, इन दोनों को लिंक करने के लिए लिंक रोड परियोजना, इसकी भी इन्होंने यहाँ पर आधारशिला रखी। ठीक है, और तीसरी लिंक रोड परियोजना में इसमें भी क्या किया जाएगा, एक चीज और ध्यान रखना, इस रोड परियोजना को लिंक करने के लिए इसमें भी सुरंग का निर्माण किया जाएगा। तो इसको भी हम एक बार कह सकते हैं कि गोरेगांव मुलुंड सुरंग निर्माण परियोजना, ऐसे भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें भी सुरंग निर्माण किया जाएगा इसके लिए। और साथ ही नवी मुंबई और नवी मुंबई में एक जो है इन्होंने और जो है गति शक्ति मॉडल के कार्गो टर्मिनल की भी जो है आधारशिला रखी गति शक्ति मॉडल के तहत। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, कार्गो टर्मिनल, इसकी भी आधारशिला इन्होंने यहाँ पे रखी। तो साथ ही एक चीज और इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है कि जैसे लोकमान्य तिलक टर्मिनल है वहां पे और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल है, इसका जो है विस्तार भी इन्होंने किया, विस्तार के लिए भी इन्होंने वहां पर, और साथ में मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना को भी शुरू किया। ये कौन सी योजना है इसमें भी हम अभी बात करेंगे। मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना, नाम से ही आपको पता चल रहा है, बट अभी इस पे हम बात करेंगे क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन मैंने आगे बना दिया है जिससे आपको बहुत अच्छे से समझा सकूं। ठीक है, तो इस योजना की भी जो है बेसिकली जो है इन्होंने नींव रखी। अब देखो बोरीवली परियोजना जो यहाँ पे सबसे पहले हमने बात की है, ये चूंकि क्वेश्चन इससे संबंधित है तो इसके बारे में थोड़ी सी और चीजें, उनतीस हजार करोड़ में से सोलह हजार छह सौ करोड़ रुपए की ये परियोजना है, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट परियोजना यही है, ध्यान रखना इस चीज को। और ये बिल्कुल जो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान है उसमें से उसके नीचे से गुजरेगी ये सुरंग। तो अब देखिए प्रधानमंत्री ने यहाँ पर सोलह हजार छह सौ करोड़ की ये परियोजना रखी।
ये भी एकदम सही बात है। तेरह जुलाई 2024 को ये परियोजना जो उनतीस हजार करोड़ से संबंधित थी, ये भी सही है, ये भी सही है। तो इसमें क्या होगा, सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट, हम्म, ये तो ही है, एक मिनट, चलो इसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि वो परियोजना जिसकी मैंने बात की अभी आपसे, मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना, इससे संबंधित क्वेश्चन मैं नहीं बना पाया हूँ, इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ इसके बारे में। मान लेते हैं क्वेश्चन पूछ लिया जाए। देखो इसमें जो 18 से 30 साल के मतलब युवा हैं, उनको क्या किया जाता है, उनको प्रशिक्षण दिया जाता है। बेसिकली ये एक प्रशिक्षण प्रोग्राम है, मतलब इंटर्नशिप प्रोग्राम आप कह सकते हो, इंटर्नशिप प्रोग्राम। इसके लिए आप वेबसाइट पे जाके अप्लाई करते हैं और आपको तीन हजार रुपया मंथली मिलता है प्रशिक्षण के दौरान। ऐसे में क्या होता है, एक तो आपको आपके पास इंटर्नशिप सर्टिफिकेट हो जाता है, आपको उस इंटर्नशिप प्रोग्राम के दौरान आपको कुछ इनकम भी आपके पॉकेट खर्च के लिए तीन हजार रुपया मंथली मिल भी रहा होता है। तो आप, आप जो है आगे जब आपके पास एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो जाता है तो आगे आपके लिए जॉब प्राप्त करना कहीं भी बहुत थोड़ा बहुत आसान हो जाता है, इसलिए ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप समझ चुके होंगे इस चीज को। और यही 5600 करोड़ के आसपास में तो यही परियोजना है जो मुख्यमंत्री युवा प्रशिक्षण परियोजना। हाल ही में एयरबस, एयरबस आपने सुना है, क्योंकि एयरबस के बारे में मैंने पहले भी बताया। बताइए एयरबस कौन से मतलब किसका निर्माण कर रही है, बताइए फटाफट। एयरबस कोई ऐसे मतलब कार्गो है जो जिनका निर्माण कर रही है, आप बताएंगे कमेंट में, जिसका बड़ोदरा में निर्माण हो रहा है, उस पर बात भी की जा रही थी। फटाफट बताइए आखिरकार कौन सा। चलिए आइए, हाल ही में एयरबस और गति शक्ति मॉडल बड़ोदरा के बीच एक समझौता हुआ है। इस समझौता में गलत कथन कौन सा है, आपको पहचान करनी है। जीएसबी के लिए एक उत्कृष्ट केंद्र की स्थापना करना इसका उद्देश्य था, मतलब हुई है इसमें। इसका उद्देश्य भारतीय विमानन क्षेत्र को सशक्त बनाना है, प्रशक्ति करना है, सशक्त क्षेत्र को सशक्त बनाना है। और जीएसबी में बेसिकली जीएसबी मीन्स गति शक्ति विश्वविद्यालय में एयरबस के एक प्रोफेसर पद की भी स्थापना की गई है। छात्रों को पूर्व छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। स्टूडेंट्स विल प्रोवाइडेड स्कॉलरशिप। हम्म, यहाँ पर मतलब हंड्रेड, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ था कि हंड्रेड छात्रों को छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी, सौ छात्रों को, ठीक है। यहाँ भी गलती हुई है। अब आपको बताना है, देखो एयरबस कहाँ की कंपनी है, सबसे पहले आप बताइए फटाफट, देखते हैं कौन बताता है।
और कौन सा ऐसा मतलब बेसिकली एयरक्राफ्ट है जिसका निर्माण एयरबस के द्वारा किया जा रहा है, कौन सा कार्गो एयरक्राफ्ट है जिसकी डिलीवरी भी हो चुकी है। हमने इस पे बहुत अच्छे से पढ़ाया, आप लोग कमेंट में इसका जवाब जरूर दीजिए क्योंकि मैं यहाँ बताने वाला नहीं हूँ। देखिए ये बात सही है, 5 जुलाई 2024 को ये समझौता हुआ एयरबस, और एक हिंट दे दे रहा हूँ, उसका निर्माण भी बड़ोदरा में किया जा रहा है। उसमें से कुछ का निर्माण उसके होम एयरबस जहाँ पे है उसके होम कंट्री में किया जाएगा और बाकी ज़्यादा का निर्माण यहाँ किया जाएगा। कमेंट में बताइए, पूरी डिटेल के साथ कमेंट करिए, देखते हैं, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर इसी स्पीड से आप भूलोगे ना जो पढ़ाया जा चुका है तो फिर काम चलेगा नहीं, इसलिए आप फटाफट इसका कमेंट में जवाब दीजिए। मैं देखता हूँ कौन कौन सही जवाब देता है, जिसका जवाब सही होगा मैं उसको रिप्लाई जरूर करूंगा कमेंट में। ठीक है, बताइए, फटाफट बताइए। तो दूसरा चीज, अब यहाँ पे 5 जुलाई 2024 को जो समझौता किया गया तो इसमें क्या किया जाएगा, 40 छात्रों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। 40 छात्रों को इनको ट्रेनिंग दिया जाएगा, छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। तो ये इसका गलत जवाब हो जाता है। जो गति शक्ति विश्वविद्यालय, यहाँ एयरबस का एक प्रोफेसर रहेगा, उसके पद की स्थापना वहाँ की जाती है। और बेसिकली क्या है कि यहाँ एयरबस के माध्यम से, इसके सहयोग से भारतीय विमानन क्षेत्र को और ज़्यादा मजबूत बनाना, एम्पावरमेंट करना उसका, यही उसका उद्देश्य है। तो इसमें सिर्फ यही गलत है, बाकी सब सही है। ठीक है, कमेंट में जवाब दीजिए भाई। हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग अभ्रक खदानों को बाल श्रम मुक्त घोषित कर दिया है। इस संबंध में आपको सत्य कथन की पहचान करनी है। 5 जुलाई 2024 को उड़ीसा की अभ्रक खदानों को श्रम, बाल श्रम मुक्त घोषित किया गया है। यह घोषणा झारखंड के कोडरमा में आयोजित एक कार्यक्रम में की गई है। आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन सत्य है। देखते हैं भाई सबसे पहले कौन बात करता है। देखो, राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग यानी जिसको हम कह सकते हैं एनसीपीसीआर, एनसीपीसीआर, ठीक है, national commission for protection of child rights. ठीक है, तो अब आपको बताना है एनसीपीसीआर के बारे में। देखो, इसका एक कार्यक्रम होता है, कहाँ पे, झारखंड के कोडरमा में एक कार्यक्रम आयोजित होता है। और वो कार्यक्रम कब आयोजित होता है, कार्यक्रम आयोजित होता है 5 जुलाई 2024 को। और यहाँ पर बताया जाता है कि भाई जो यहाँ पर अभ्रक की खान खा, खदानें हैं, खासकर कहाँ पे, राजस्थान में। तो राजस्थान में जो अभ्रक की खदानें हैं उनको अब बाल श्रम मुक्त हो चुकी, अब वहां पर कोई भी बाल मजदूरी नहीं कर हो रही है। तो इस वजह से ये इसका सही हो जाएगा, उड़ीसा नहीं ये राजस्थान है। तो इसका सही जवाब केवल दो होगा, बी इसका सही जवाब है, ध्यान रखिएगा।
देखिए ये भी बढ़िया सवाल है और इसका आप लोग पढ़िए और पढ़ने के बाद कमेंट में जवाब दीजिएगा और मैं देखूंगा भाई कौन, कौन सही जवाब देता है। इसका भी आप जो जवाब आप लोग कमेंट में दीजिए कि जुलाई 2024 को केंद्र सरकार ने दूरसंचार अधिनियम 2024 की कुछ धाराओं को लागू कर दिया है। तो आखिरकार इसके बारे में सत्य कथन आपको बताना है, कौन सा कथन सत्य है। पहला, इस अधिनियम ने जो भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम है, इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885, उसको खत्म कर दिया है, निरस्त कर दिया है। दूरसंचार को अवरुद्ध करने वाले उपकरणों पर प्रतिबंध लगा दिया है। स्पेक्ट्रम आवंटन को पारदर्शी बनाया है और अधिनियम की 1 से लेकर 62 तक की धाराएं लागू कर दी गई। आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन असत्य है, असत्य बताना है। हाँ, इसमें आप सत्य मत बताइए, आप इसमें असत्य बताइए, ठीक है। इसमें आप असत्य बताइए कि कौन सा कथन असत्य है। आप बताइए असत्य कथन कौन सा है, फॉल्स बताना है। मैं कल बात करूंगा। और आप सभी लोग क्लास को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल।